हाय दोस्तों, स्कूल टॉक्स में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ है श्रवण। अ, श्रवण एक art के टीचर है। Welcome Shravan to school talks.
Thank you sir.
आपके हिसाब से आर्ट्स क्या है?
So art से एक एस्थेटिक फीलिंग्स। सो हम अगर जो भी सोचते हैं, जो भी करना चाहते हैं, जो प्रैक्टिकल करने से पहले हम पहले उसको इमेजिन करते हैं। हमारा सैड वगैरह होने के बाद अगर हम कुछ करना चाहते हैं या फिर उसके बाद अगर ड्राइंग्स वगैरह कुछ बनाए, तो जस्ट लाइक वो हैप्पी मोमेंट्स, art जो है आपको हैप्पी मोमेंट्स क्रिएट करने में हेल्प करता है।
मतलब आप कहना चाहते हो कि art से आपका स्ट्रेस रिलीव होता है और एक हैप्पी मूड में चले जाते हो।
यस,
मूड अच्छा रहता है तो आप दूसरे काम भी अच्छे तरीके से कर पाते हो।
कर सकते।
जो जनरेटिव एआई है अ, जिसमें प्रॉम्प्ट करके हम डिजिटल एक art जनरेट कर सकते हैं, आप क्या सोचते हो उसके बारे में?
जैसे जनरेशन फास्ट चल रहा है वैसे थोड़ा सा डिजिटल art वगैरह तो होना ही चाहिए। बट एआई जो है वो जस्ट ग्राफिक ड्राइंग में आता है, जो commercial applied art. Applied art मस मतलब हम जो सोचते हैं उसको हम ज़्यादा क्रिएटिव बना के उसको अप्लाइड करते हैं। तो ये जो कोर्सेस है उसके अंदर हमें सिखाया जाता है कि क्या है क्या नहीं है। और जो एआई जो है जस्ट क्रिएटिव, और आज के जनरेशन को बहुत ज़्यादा लोग लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, उसके हिसाब से आर्ट्स जनरेट होते हैं।
I think traditional art और अ, जो एआई जनरेटिव art है उसमें मेरे को एक सिमिलरिटीज़ दिखती है अ, जो कि है विजुअलाइजेशन। आप विजुअलाइजिंग वे में सोचते हो एक art को। सो I think so ये दोनों में ये एक पॉइंट मेरे को लगता है कि सिमिलर है।
यस, दोनों पॉइंट सिमिलर है क्योंकि ट्रेडिशनल और जो मिडल का है वो अलग है, बट जो ट्रेडिशनल और अभी एआई में दोनों बहुत कलरफुल्स है। ट्रेडिशनल लुक भी अगर हम देखने जाएंगे तो वो हमें हैप्पी फील करते हैं, हमारे थॉट्स चेंज करते हैं, हमारे इमेजिनेशन थॉट्स चेंज करते हैं।
स्टूडेंट जिसको एक art में इंटरेस्ट हो और मोस्टली पेरेंट्स वो चाहते हैं कि उनके बच्चे you know doctor engineer या कुछ और बने, अ, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे? क्योंकि art भी उतना ही इम्पोर्टेंट है, तो उनके लिए आप क्या अ, सलाह देना चाहोगे? अगर एक बच्चे एक एक स्टूडेंट को अगर इंटरेस्ट हो art फील्ड में।
कि ये बहुत अच्छा पॉइंट है, आपने पूछा मुझे कि मैं पेरेंट्स कुछ बोलना चाहूँगा art को लेकर। और जैसे ही बच्चा बॉर्न होता है, फिर बर्थ से ही हम बच्चों को सिखाते आते हैं। सो बच्चे का जो पहला एडवर्टाइज होता है, जिसमें एडवर्टाइज के बेस पे बात करता हूँ कि बच्चे का फर्स्ट जब माँ बाप पेरेंट्स उनका नेम रखते हैं ना, वही उसका फर्स्ट लोकेशन होता है, उसका एडवर्टाइजमेंट वही से स्टार्ट कर देते हैं हम। और जो एडवर्टाइज बेस है ये art में बहुत इम्पोर्टेंट, उसका रोल भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फिर बच्चा बड़े होने के बाद हम उसको सब बातें सिखाते हैं, उसको इमेजिन करवाते, तो ये भी एक art ही हुआ, क्योंकि बच्चों को तो पता नहीं ना क्या है क्या नहीं। तो पेरेंट्स ऑलरेडी उसको बेसिकली रेडी करते हैं बच्चों को, बट पेरेंट्स को ये समझ में नहीं आता कि ये एक आर्ट्स है। बट इन फ्यूचर अगर हमें उसके ऊपर फ्यूचर करना है, फिर पढ़ाई करना है, तो आर्ट्स में बहुत सारे फील्ड्स जैसे fine art, applied art, commercial art, interior, civil engineer, ये सब जो साइट्स है।
मतलब मतलब art सिर्फ ड्राइंग तक ही नहीं है।
नहीं है।
यू आप art को बहुत डिफरेंट फील्ड में यूज़ कर सकते हो क्रिएटिव वे में।
वे
सो art अगर आप सीखते भी हो तो उसे यूटिलाइज़ कर सकते हो इंटीरियर डिज़ाइनिंग में या दूसरे कुछ डिज़ाइनिंग स्टफ में जो कि अ, बहुत ही बेनिफिशियल रहता है।
कर सकते।
किसी बच्चे को art गॉड गिफ्ट मिला रहता है, बहुत अच्छा वो परफॉर्म करते हैं उसके अंदर, और वहीं दूसरा बच्चा जो रहता है जिसे जिसे इंटरेस्टेड रहता है बट वो उतना अच्छे से कर नहीं पाता, तो क्या वो वो स्किल डेवलप कर सकता है आगे जाके?
कंपैरिजन। हम्म। कोई स्टूडेंट्स अगर जस्ट लाइक करता है, उसकी जस्ट हॉबी है तो वो बात अलग है, मगर जो बच्चा बिना बोले ड्राइंग करते रहता है, फिर वो पेंसिल नहीं छोड़ पाता है, फिर घर के पे जाने के बाद बुक्स लेके बैठता है, तो वो हॉबी नहीं है, उसका एक गॉड गिफ्ट है कि वो उसका इंटरेस्ट अलग तरीके का है। और हॉबी वाले बच्चे का इंटरेस्ट अलग होता है, वो थोड़ा देर करेगा फिर बोर हो जाएगा, but as a god gift वाला बच्चा वो नहीं छोड़ सकता, वो कंटिन्यू लेके बैठेगा उसको। तो गॉड गिफ्ट जिसको होता है, जिसको मिला हुआ रहता है, उसको सिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो अपने आप उसमें से ही सीखता रहता है, वो खुद के मिस्टेक्स खुद ही क्लियर करता है, उसको करेक्शन देता जाता
art लेक्चर्स रहते हैं, उसमें आप बच्चों को किस तरीके से सिखाते हो जो कि थोड़ा फन और इंटरेक्टिव क्रिएटिव हो, जिसमें वो अ, अपना वि- अ, अपना जो विजुअलाइजेशन रहता है, सोचने सोच सोचने का तरीका रहता है, वो चेंज करके अ, एक अ, नया art फॉर्म क्रिएट करते हैं।
है। हम्म। नहीं, ये बात अच्छी है कि बहुत सारे एक क्लास में 60 बच्चे होते तो बहुत सारे हमें वैरायटीज़ देखने मिलती है वहाँ पे। तो कुछ बच्चे खुश होते तो कुछ मिडल में रहते तो कुछ ज़्यादा सैड होते। बट ज़्यादातर मैं सैड वाले बच्चों से कम्युनिकेशन करने की कोशिश करता हूँ कि उनको हैप्पी कैसे किया जाए। बट उनके साथ कुछ इमेजिन करके उनको उस स्टेज पे ले जाके उनको इमेजिन करवाता हूँ।
So sad is in वो सब्जेक्ट उनको पसंद नहीं आता कि और कुछ रीज़न रहता है उसका?
yes. ऑल ओवर मतलब घर से फैमिली को लेकर या पेरेंट्स को लेकर अगर वो सैड रहता है तो उसका हैप्पी फील करवाने का काम मैं करता हूँ कि उसको वो कैसे हैप्पी फील कर सकता है। बट वो इनसाइड से सैड है, बट उसके अंदर से वो फ्रेश कलर नहीं निकलेंगे, जो हैप्पी हैप्पी वाला बच्चा फ्रेश कलर को ऑपरेट कर सकता है, वो डल कलर ही यूज करेगा।
ओह! सो सो art के लिए मूड हैप्पी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
इम्पोर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। इनसाइड से अगर सैड होगा तो डल कलर में ही काम करेगा, वो ड्राइंग को सेट नहीं कर पाएगा, ना ही वो ड्राइंग पकड़ पाएगा, ना ही पेंसिल के हैंडलिंग वो कवर कर पाएगा।
ओके, तो उसका फोकस एरिया बहुत ही अ, कम रहेगा कंपेयर टू अदर बच्चे।
यस, यस, यस।
ओके, कि अगर कोई स्टूडेंट जो अभी अ, जिसे art सीखना हो, you know उसके दिमाग में रहेगा कि मैं स्टार्ट कहाँ से करूँ अपनी art की जर्नी। सो उसके लिए आप क्या टिप्स और ट्रिक्स या कुछ सलाह देना चाहोगे ऐसे students को जो कि art में इंटरेस्ट रखते हो बट उनको आइडिया नहीं है, एक आप गाइडेंस दे सकते हो कि यहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हो उसके बाद।
सो, जो अपकमिंग जो ड्राइंग सीखना चाहते हैं या फिर उनका ड्राइंग फाइन करना चाहते हो तो उनके लिए कुछ पॉइंट्स है। फर्स्ट ज्योमेट्रिकल, हर एक ऑब्जेक्ट का अगर ह्यूमन पर स्टडी भी करना होगा, ह्यूमन बॉडी का स्टडी भी करना होगा तो आप ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन दिए बिना नहीं कर सकते। तो फर्स्ट ज्योमेट्रिकल फॉर्म्स को स्टडी करना, फिर ग्रे स्केल, मिडल की, हाई की, लो की, ये सभी कीज का स्टडी करना। ये जो बेसिक एक्सरसाइज है, लाइन में भी हमारे प्रिंसिपल्स टोटल कुछ ट्वेंटी टू ट्वेंटी प्रिंसिपल्स है जो मेन लाइन के प्रिंसिपल्स कैरी करना चाहिए। रोज का उनका प्रैक्टिस, सुबह उठने के बाद वही रफ या फिर न्यूज़ लेटर पेपर पे हम लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। सर्कल ड्रॉ करना, लाइंस ड्रॉ करना, ये एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे पेंसिल की स्टेबिलिटी हमारी अच्छी तरीके से कवर होती है। स्टेबल को पेंसिल को ऑपरेट करना हम अच्छे से सीख जाते हैं, पेंसिल का हैंडलिंग सीख जाते हैं।
ओके। किस तरीके से पेंसिल को होल्ड भी करते हो वो भी एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है।
यस। हाँ हाँ, क्योंकि वो सब एक्सरसाइज करने के बाद हम सीख जाते हैं कि हमारा पेंसिल कितना इम्पोर्टेंट, उसका हैंडलिंग कितना इम्पोर्टेंट है, पेंसिल को किस तरीके से पकड़ना चाहिए, अगर लाइट पेंसिल यूज़ करना है तो उसका ग्रिप कैसे होना चाहिए, हाथ का प्रेशर, सब कुछ उसके ऊपर से हैंडलिंग कवर होती है।
ओके। तो तो बहुत सारी चीज़ें एक art बनाने में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है यूजुअली।
यस यस, मतलब all over dance, singing, arts ऐसा है कि हम अगर नहीं बिना बोले भी हम सबको दिखा सकते हैं कि ये कुछ समझा सकते हैं, हमें बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती। या फिर एक आर्टिस्ट पेंटिंग करता है, बट उस पेंटिंग में बहुत कुछ रहता है, आर्टिस्ट बिना बोले सब कुछ बोल देता है। जो नहीं पढ़ता वो भी देख सकता है। अभी हम रोड पे चलते तो हमें बहुत सारे टेम्पलेट्स, बैनर्स दिखाई देते, तो वो इजीली कि जो पढ़ा हुआ भी वो भी समझे और नहीं पढ़ा हुआ है वो भी समझे।
हम्म हम्म हम्म। स्कूल में अ, जो art पढ़ा पढ़ाते हो अभी आप, तो उसमें कौन से टाइप्स ऑफ आर्ट्स इंक्लूडेड रहते हैं? मतलब सिर्फ ड्राइंग ही नहीं और कुछ अपार्ट फ्रॉम ड्राइंग आप अ, पढ़ाते हो स्कूल में?
अभी फ़िलहाल तो बेसिक ही सब मेमोरी ड्राइंग वगैरह जो भी फिगर स्टडी, हेयर स्टडी वो सब चलता है।
हम्म।
बट मुझे ऐसा लगता है कि क्ले art, थोड़ा सा canvas painting, just abstract cubist painting, ये जो वैरायटीज है ना थोड़ा सा बच्चों के पास लाना चाहिए और उसको भी art को भी हाईलाइट करना चाहिए। ऐसा नहीं कि अदर सब्जेक्ट भी, तो उसको भी उतना ही फोकस करना चाहिए। अभी तक मेमोरी ड्राइंग, स्टिल लाइफ, ये सब ऑब्जेक्ट ड्राइंग वगैरह चलता आया है।
सो जो नॉर्म जो सो जो नॉर्मल स्कूल्स में अभी तक चलते हैं वही चलता आ रहा है।
यस, एडिशन
सो इसके अलावा आ, आपके हिसाब से और क्या ऐड होने चाहिए? जैसे आपने अभी कहा कि क्ले art होना चाहिए एक।
यस यस
सो जिसे आई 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 रिमेंबर कि उसे स्टॉप मोशन भी हम क्रिएट करते हैं, फ्रेम बाय फ्रेम क्लिक करके एंड then काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें रहती हैं।
क्रिएट कर सकते। हम्म।
सो, इसके अलावा और क्या-क्या ऐड करना चाहिए स्कूल लेवल पे जिससे you know बच्चे और इंस्पायर हो जाए और और art के फील्ड में you know interest उनका बढ़े?
अ, और एक सवाल मेरा था कि अ, क्या art को और वैल्यू मिलनी चाहिए जो आज स्कूल में है अ, अ, मतलब बाकी जो सब्जेक्ट्स है जि, जितना उनका इम्पोर्टेंस है क्या art को भी उतन, उतना इम्पोर्टेंस मिलना चाहिए?
ऑफ कोर्स art का रोल बहुत बड़ा है। आर्ट्स को इम्पोर्टेंस मिलना चाहिए, ऐसे नहीं कि नहीं, क्योंकि art ऐसा एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे ऑल ओवर सभी को साथ में लेके काम करता है।
क्योंकि
जिससे डांस हो गया, सिंगिंग हो गया, ड्रामा हो गया, ये सब प्लान करते वक्त हमें प्लान जब हम बच्चों को देते हैं तो वो सभी चीज़ों का प्लान करते ग्रुप में आके, तो वहाँ पे सैडनेस वही वगैरह नहीं होता है। सब art जो फील्ड है सब कुछ हैप्पीनेस क्रिएट करते, देन उसको मुझे लगता है कि वैल्यू देना चाहिए उसको और थोड़ा सा बढ़ावा देना चाहिए।
सो लाइक art के वजह से ज़्यादा you know team work एक ज़्यादा होता है फिर एक सोशलाइजिंग होता है मतलब बच्चे आपस में इंटरेक्ट करते हैं ज़्यादा उनका बॉन्डिंग ज़्यादा बढ़ता है।
यस, टीम यस, और art की वजह से बच्चों के इमेजिनेशन जो पावर होती है, इमेजिन करना किसी भी चीज़ को, क्योंकि art इमेजिन करना ज़्यादा सिखाता है, तो जो इमेजिन और जो आइडियाज़ है वो art डेवलप करने का काम करता है, इसलिए इम्पोर्टेंस देना बहुत ज़रूरी है।
art से आप आउट ऑफ द बॉक्स आपका जो थिंकिंग है वो ज़्यादा और एनहेंस करते हो।
ये सब कुछ करती है। अभी मान लो कि इंजीनियर वगैरह फिर सिविल इंजीनियर करना है, इंटीरियर करना है, तो उसके अंदर भी हम सोचते हैं ना कि जैसे हमारे घर में हम बैठे तो हम इमेजिन करते कि नहीं टीवी यूनिट यहाँ पे होना चाहिए। तो ये सब जो बातें हैं, जो खुद का भी ड्रेस कोड भी अगर हमें डिसाइड करना होगा तो हम कॉन्ट्रास्ट सब क्रिएट करना, हमें कोई बोलता नहीं कि ऐसे करो, बट हम वो क्रिएट करते हैं।
जस्ट जनरल ऑडियंस के लिए मतलब एक कॉन्ट्रास्ट एक्चुअल में क्या रहता है?
कॉन्ट्रास्ट क्रिएट करना मतलब एक फोकस पॉइंट होता है जहाँ पे हम हाईलाइट होते हैं कि हमें कोई देखे या मेरा कॉस्ट्यूम सबसे बेस्ट हो।
ओके।
यही सेम थिंग ड्राइंग में भी आती है, डांस में भी आती है, सिंगिंग में भी आती है, ड्रामा में भी आती है। All over.
ओके सो जो चीज़ हाईलाइटेड करनी चाहिए जैसे ब्लैक एंड वाइट हो गया तो ये दोनों पैर में you know visibility मिलता है ज़्यादा।
Yes, black and white हो गया। अगर मान लो रेड और ब्लैक है और इनडायरेक्टली वहाँ पे येलो का स्पॉट आ जाए तो, तो येलो वहाँ पे कॉन्ट्रास्ट क्रिएट करता है। ब्लैक रेड नहीं दिखेंगे बट येलो फर्स्ट दिखेगा, उसको कॉन्ट्रास्ट कहते हैं।
ओके। फर्स्ट दिखेगा। आपका कोई एक्सपीरियंस कोई स्टूडेंट के साथ मतलब जिसने बहुत ही आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस किया हो और आप बहुत खुश मतलब आप बहुत खुश हुए हो उसके रिजल्ट से?
यस, ऐसे एक्सपीरियंस तो बहुत सारे हैं, बट मैं पास आउट होने के बाद जो मेरे सर थे उनसे मैंने सीखा, बट जिस एज में मैंने वहाँ पे वो एब्स्ट्रैक्ट और कंपोजिशन सीखा था, texture and all, contrast create करना बॉक्स के अंदर, हाईलाइट गोल्डन पॉइंट क्रिएट करना, जो मैं तब नहीं समझता था, बट अभी जब मैंने वही सेम एक्सपेरिमेंट मेरे बच्चों पे किया बट जो उन्होंने काम किया बहुत आउटस्टैंडिंग काम किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। बट हमें सीखने के लिए वहाँ पे इतना टाइम गया, बट इनको सिखाने के लिए मुझे टाइम नहीं गया। तो उन्होंने बहुत फास्ट और बहुत अच्छे तरीके से कैप्चर किया सब कुछ। वो आउटस्टैंडिंग काम था मेरे लिए, मैं तो एकदम शौक रह गया था वो काम देख के।
आई थिंक टीचर का भी एक इम्पोर्टेंट बहुत इम्पोर्टेंट रोल रहता है इसमें कि बच्चे जो अडेप्ट करते हैं न्यू स्किल्स क्योंकि टीचर उनको किस तरीके से सिखाते हैं। और मेरा एक पर्सनल क्वेश्चन है आपसे, art टीचर ही क्यों? आई मीन आप दूसरे कोई सब्जेक्ट के टीचर्स भी यू नो सिलेक्ट कर सकते थे, बट art टीचर ही क्यों?
नाइस क्वेश्चन। art teacher क्यों? क्योंकि art teacher ऑलरेडी वो बॉर्न आर्टिस्ट होता है और वो नेचर के साथ ज़्यादा मिला हुआ रहता है कि नेचर, नेचर के अंदर क्या है, क्योंकि आर्टिस्ट नेचर से ही सब कुछ ढूंढता है जो नॉर्मल इंसान नहीं देख सकता।
राइट, लाइक जैसे कलर्स हो गया, ये सारे नेचर से ही हमने अडेप्ट किए हैं।
Yes, colours, colours.
सो थैंक यू श्रवण, आपने बहुत सारी चीज़ें शेयर की हमसे और आई होप कि ऑडियंस को भी पसंद आया हो।
Thank you.